Praise the Lord. दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे, खुश और आनंदित होंगे। दोस्तों, प्रार्थना के द्वारा अद्भुत आश्चर्य कर्म हो रहे हैं।
Yes.
प्रार्थना के द्वारा लोगों को छुटकारा मिल रहा है, चंगाइयां मिल रही हैं। यदि आप अपने जीवन में ये सब चाहते हैं तो आप हमारे साथ में इस प्रार्थना को करें, प्रभु आपके जीवन में भी ये सब कार्यों को करेंगे।
Yes.
और प्रार्थना में जाने से पहले हम परमेश्वर के वचन की ओर देखेंगे। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि जब एक कुम्हार किसी बर्तन को बनाता है तो सबसे पहले वो अपने मन में एक योजना बनाता है, अपने विचारों में एक योजना बनाता है कि मैं इस मिट्टी को उठाकर इस प्रकार का बर्तन बनाऊंगा, मैं इस मिट्टी को उठाकर इस प्रकार का बर्तन बनाऊंगा।
Yes.
वो बर्तन की छवि उसके मन में होती है और उसी प्रकार से वो बनाता चला जाता है।
Yes.
वो मिट्टी को लेता है, उसे चाक पर रखता है, उसे घुमाता है और जब तक वो मिट्टी उस आकार का बर्तन न बन जाए तब तक उसे वो बनाता रहता है, तब तक उस पर मेहनत करता रहता है।
Yes.
और एक समय ऐसा आता है जब वो मिट्टी वो बर्तन बन जाता है जिसकी कल्पना उसके स्वामी यानी कि कुम्हार ने की थी।
Amen. Yes.
और तब वो कुम्हार उस बर्तन को उपयोग में लाता है, उसे उपयोगी बर्तन बना देता है।
Yes.
दोस्तों, इसी प्रकार से परमेश्वर का वचन आज शाम में आपसे और मुझसे भी बातचीत करता है कि परमेश्वर हमारा कुम्हार है और हम मिट्टी हैं। यशायाह की किताब उसका चौसठ अध्याय और आठ पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
तो भी हे यहोवा, तू हमारा पिता है, देख हम तो मिट्टी हैं और तू हमारा कुम्हार है, हम सब के सब तेरे हाथ के काम हैं। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर हमारा पिता है। पिता कैसा होता है?
Yes.
पिता अपने बच्चों की भलाई को चाहता है। पिता के मन में अपने बच्चों के लिए एक योजना होती है।
Yes.
वो जो कुछ अपने बच्चों के लिए करता है वो बेस्ट होता है, वो उत्तम होता है, वो हमेशा उनके भले की कल्पना करता है।
Amen.
दोस्तों, इसी प्रकार से परमेश्वर हमारा पिता है तो वो आपके भी भले की कामना करता है। उसके पास आपके लिए भी उत्तम योजना है और जो कुछ वो आपके जीवन में करता है वो आपके लिए बेस्ट है, वो आपके लिए भला है, क्योंकि वो आपसे प्रेम करता है।
Amen.
आप उसके बेटे बेटियां हैं, वो आपका पिता है, इसलिए वो हमेशा आपकी भले की कामना करता है।
Yes.
आगे परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर कुम्हार है और हम मिट्टी हैं, हम उसके हाथों की रचना है।
Amen. Hallelujah.
दोस्तों, जिस प्रकार से मिट्टी एक कुम्हार के हाथों में होती है और कुम्हार उस मिट्टी को एक बर्तन का रूप देता है, उसी प्रकार से आप और मैं, हम सब परमेश्वर के हाथों में हैं, परमेश्वर के हाथों में हैं और परमेश्वर हमें आकार दे रहे हैं।
Hallelujah.
जब तक हम उसके पीछे चल रहे हैं, जब तक हम इस धरती पर हैं, तब तक परमेश्वर हमें एक आकार दे रहे हैं।
Yes.
वो हमें बनाते चले जा रहे हैं, दिन प्रतिदिन वो हमें निखारते चले जा रहे हैं, बनाते चले जा रहे हैं।
Amen. Amen. Yes.
हो सकता है कभी कभार कुछ देरी हो जाए या फिर आप विपरीत समय से होकर गुजर रहे हो, तो उस समय आप निराश न होएं, उस समय आप परेशान ना होएं, बल्कि ये भरोसा रखें कि मैं परमेश्वर के हाथों में हूं और परमेश्वर मुझे एक उपयोगी बर्तन बनाएगा अपनी योजना के तहत, अपनी कल्पना के तहत, जो उसके मन में है, जो उसके विचार में है, वैसा वो आपको बनाएगा।
Hallelujah. Yes. Amen.
वो आपका निर्माण कर रहा है, वो आपको बना रहा है।
Praise the Lord.
इसलिए आपको चाहिए आप मिट्टी की तरह अपने आप को परमेश्वर को समर्पित कर दें। जिस प्रकार से एक मिट्टी अपने आप को कुम्हार को समर्पित करती है कि जैसा मर्जी चाहे वह वैसा वो उसे आकार दे ले।
Yes. Yes.
इसी प्रकार से जब आप अपना जीवन प्रभु को देते हैं, जब आप अपने आप को समर्पित करते हैं प्रभु के हाथों में, तो प्रभु अपनी इच्छा के अनुसार आपको बनाता है। और जब वो अपनी इच्छा के अनुसार बनाता है तो वो बेस्ट बनाता है, वो उपयोगी बनाता है।
Yes. Amen. Yes.
हम नए नियम में देखते हैं कि बहुत सारे गलत काम करने वाले लोग जब प्रभु यीशु मसीह के पास आए तो प्रभु यीशु मसीह को जब उन्होंने अपना जीवन दिया तो उनका जीवन बदल गया और प्रभु ने उन्हें उपयोगी बर्तन बना दिया।
Amen. Hallelujah.
प्रभु ने उन्हें अपने राज्य के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया।
Yes. Amen. Yes.
वो जो निकम्मे थे वो उपयोगी बन गए।
Amen.
उसी प्रकार से दोस्तों, आप प्रभु के हाथों में हैं, आप निराश न होएं यदि आप विपरीत समय से होकर गुजर रहे हैं।
Yes. Yes.
प्रभु के हाथों में आप सुरक्षित हैं, आपका जीवन प्रभु के हाथों में है, वो आपको निर्माण कर रहे हैं, वो आपको बना रहे हैं, तो उसकी योजना पर आप भरोसा रखें।
Yes.
सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
आमीन।
दोस्तों, समय होगा जब हम एक गवाही को सुनेंगे किस प्रकार से प्रभु अपने लोगों को आकार दे रहे हैं, उनके जीवनों में प्रार्थना का उत्तर दे रहे हैं। उसके बाद हम प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में बने रहें।
सबको जय मसीह की। हमारा नाम प्रीति है, हम अयोध्या यूपी से बोल रहे हैं। हमको एक महीने से बुखार था, दवा खा रहे थे, ठीक नहीं हो रहा था। अमृता सिस्टर और पीके ब्रदर के पास हमने प्रार्थना रिक्वेस्ट भेजा। दोनों लोगों ने हमारे लिए प्रार्थना किया और हम पूरी तरह से स्वस्थ हो गए हैं। अमृता सिस्टर और पीके ब्रदर का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं और उनकी पूरी टीम का, प्रभु यीशु का भी हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। जय मसीह की, आमीन।
सो हम परमेश्वर पिता का धन्यवाद करते हैं सुंदर सी गवाही के लिए, इस आश्चर्यकर्म के लिए जो प्रभु यीशु मसीह ने इनके जीवन में किया है। इनकी प्रार्थना का उत्तर देकर परमेश्वर इनके जीवन में कार्य किए हैं। ऐसे ही परमेश्वर आपके जीवन में भी कार्य करना चाहते हैं। सो प्रभु आपको इस गवाही के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आइए हम सब मिलकर आज की शाम में प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान अति पवित्र अति महान परमेश्वर पिता, हमारे राजा, हमारे अधिपति प्रभु यीशु मसीह, हमें बनाने वाले हमारे कुम्हार, हम तेरा धन्यवाद करते हैं। हमारी रचना करने वाले, हमारी सृष्टिकर्ता, हम तेरा धन्यवाद करते हैं पिता। हम प्रभु एक स्वर में परमेश्वर आपको धन्यवाद देते हैं। आपकी महिमा करते हैं, जय जयकार करते हैं प्रभु। और पिता तेरे सम्मुख उपस्थित है प्रभु आज की शाम में मेरे खुदावंद। हम सब एकत्रित है परमेश्वर, क्योंकि ये समय आपने हमारे जीवनों में दिया है। हम सबको आपने बुलाकर एकत्रित किया है ताकि परमेश्वर हम आपकी संगति में बढ़ें, ताकि हम आपसे प्रार्थना करें, ताकि हम आपसे लिपटे रहें, ताकि हम अपनी बातों को आपसे शेयर कर सकें।
Yes. Hmm.
और Lord thank you Father for this wonderful evening, because we all are happy Lord Jesus, we all are happy.
Yes.
And Lord Father thank you for this time Lord Jesus.
Yes.
इस समय के लिए, इस पल के लिए तेरा तहे दिल से धन्यवाद करते परमेश्वर, क्योंकि हम आनंदित हैं, खुश हैं और मग्न हैं पिता, क्योंकि हम अपनी बातों को आपसे कहने के लिए तैयार हैं। आपके बेटे बेटियां जो कई टाइम से इंतजार कर रहे थे कि हम यीशु से अपने मन की बातों को कहेंगे, प्रभु आज की शाम में इस प्रार्थना में वो कहने के लिए तैयार है परमेश्वर।
Yes. Thank you. Hmm.
हालेलुया। हर एक जन पिता आपकी उपस्थिति को आज की शाम में महसूस करे प्रभु, वो फील करे परमेश्वर, क्योंकि आपने कहा है मैं तुम्हारे साथ में हूँ।
Yes. Yes.
आज की शाम में मेरे परमेश्वर आप अपने बेटे बेटियों के साथ में, उनके परिवार के साथ में, जितने लोग परिवार के साथ में एकांत में प्रार्थना कर रहे हैं, लौ लगाकर प्रभु तेरे समीप बैठे और प्रार्थना में हैं, यीशु मसीह आपकी उपस्थिति उनके संग में बनी रहे, वो आपकी आत्मा से भर जाएं, पवित्र आत्मा आप इन्हें गाइड करें कि वो हर बात को खुलकर यीशु मसीह से कह सके।
Yes. Amen. Amen.
हालेलुया।
Amen.
मेरे प्रभु धन्यवाद पिता। विशेषकर प्रभु यदि आज दिन भर में कोई भी हमारे चलने फिरने उठने बैठने हमारे बोलने से कोई भी अपराध हुआ है पिता आपकी व्यवस्था के विरोध में, तो खुदावंद हम उन बातों के लिए आप पश्चाताप करते हैं, उन बातों के लिए प्रभु हम माफी मांगते हैं, उस बात के लिए क्षमा मांगते हैं पिता कि हम सबके गुनाहों को माफ कीजिए।
Thank you, Jesus. Yes. Yes.
हाँ प्रभु अपने बेटे बेटियों के गुनाहों को माफ कीजिए, उन सब के गुनाहों को प्रभु यीशु आप उनसे दूर करें खुदा, और प्रभु उन्हें एक नया रास्ता और एक नया मौका दे परमेश्वर कि उन बातों से फिर कर वो तुझसे लिपट जाए परमेश्वर।
Hmm. Yes. Amen.
धन्यवाद प्रभु, क्योंकि तू हमारे अपराधों को क्षमा करने में विश्वास योग्य है पिता, सदा के लिए हम हमारे लिए विश्वास योग्य रहने वाला परमेश्वर है।
Hmm. Yes.
मेरे खुदा आज की शाम में सुंदर वचन के लिए धन्यवादित हैं पिता कि सच में तू हमारा पिता है और पिता अपने बच्चों की हर एक नीड को, उनकी हर एक जरूरत को जानता है और उनके लिए क्या बेहतर है वो जानता है। और प्रभु तू हमारा पिता है, हम सब का जो तुझ पर भरोसा करते हैं, जो तेरे पीछे चलते हैं, जो तेरे नाम को अपने जीवन में पहला स्थान देते हैं, प्रभु तू हम सब का पिता है।
Yes.
प्रभु यीशु मसीह जो वचन कहता है कि तू कुम्हार है और हम मिट्टी हैं, प्रभु यीशु मसीह जिस प्रकार मिट्टी अपने आप को कुम्हार को समर्पित करती है, उसी प्रकार यीशु मसीह नासरी आज की शाम में हम सब भी प्रभु अपने आप को आपको समर्पित करते हैं।
Yes.
हर एक जन जो इस समय इस प्रार्थना को सुन रहा है, इस बात को वो कहे कि प्रभु आज की शाम में हम अपने आप को आपको समर्पित करते हैं, क्योंकि आप हमारे जीवन के कुम्हार हैं, हमारे रचने वाले, हमारी सृष्टि करने वाले हैं।
Yes. हाँ प्रभु। Yes.
इसलिए प्रभु आज की शाम में हर एक जन, छोटा बड़ा, हर एक बुजुर्ग पिता अपने हर एक अपने जीवन को एक मिट्टी की तरह आपके हाथों में समर्पित करते हैं, क्योंकि हम सब के सब तेरे हाथ के काम है मेरे परमेश्वर पिता।
हाँ। Yes.
आज की शाम में मेरे परमेश्वर पिता, जिस प्रकार हमने वचन सुना कि तू कुम्हार है, प्रभु हम चाहते हैं कि आप अपने बेटे बेटियों को एक अच्छा आकार दे प्रभु जी, एक अच्छा स्ट्रक्चर दे प्रभु, जो स्ट्रक्चर आपके माइंड में है परमेश्वर, जो विचार आपके मन में हमारे प्रति है, अपने बेटे बेटियों के प्रति है, हाँ प्रभु जी, वही आकार परमेश्वर आज की शाम में आप अपने लोगों को देना शुरू करें मेरे परमेश्वर।
Hmm. Yes. Yes. Hmm. Yes, Lord. Yes, Lord.
कार्य करें प्रभु जी, उन्हें आकार करें, उन्हें निर्माण करें परमेश्वर पिता, और ताकि प्रभु एक उपयोगी और पिता परमेश्वर यूजफुल आप इन्हें बना सके परमेश्वर पिता।
Yes. Yes.
हाँ मेरे प्रभु, क्योंकि तू जो योजना के तहत अपने लोगों को बनाता है प्रभु, प्रभु तू उसे उपयोगी बनाता है, उसे काम का बर्तन बनाता है, क्योंकि तेरे हाथों में हम हैं मेरे परमेश्वर।
Thank you, Jesus. Yes. Yes.
आज प्रभु अपने बेटे बेटियों को, हर एक भाई हर एक बहन को, छोटे बच्चे बुजुर्गों को पिता आप तैयार करें, आप बनाए प्रभु।
हाँ।
आपकी चाक पर प्रभु हर एक जन रखा गया है और वो तराशा जा रहा है, वो बनाया जा रहा है परमेश्वर।
Yes.
तेरा धन्यवाद करते हैं पिता।
Hmm. Yes.
आज की शाम में मैं विनती करती हूँ जितने लोग प्रभु ये ऐसी समस्या में है परमेश्वर, जब प्रभु उनके मन में ये विचार है कि लोग उन्हें तुच्छ जानते हैं, कोई उन्हें काम का नहीं जानता है, कोई उन्हें निकम्मा ठहराता है, तो प्रभु हम प्रार्थना करते हैं उन्हीं लोगों को जिन्हें जिन्हें आपने चुना है और लोग उनके लिए गलत विचार को रखते हैं, उन्हीं के सामने प्रभु आप इन्हें उपयोगी बनाएं, आप इन्हें यूजफुल बनाएं, आप इन्हें टैलेंटेड बनाएं, आप इन्हें पिता परमेश्वर ऊंचे पदों पर नियुक्त करें परमेश्वर पिता, क्योंकि हमारा बनाने वाला वो स्वर्ग और पृथ्वी का करता है।
हाँ। Yes. Hmm. हाँ। Hmm. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Hallelujah, thank you father Lord. आज की शाम में जितने भाई बहनों ने अपने प्रार्थना निवेदन को यूट्यूब कमेंट बॉक्स में आज की शाम में दिया है, यीशु एक एक उस प्रार्थना निवेदन को आपके बेटे और बेटियों के द्वारा दिया गया आपके हाथों में सौंपते हैं।
हाँ। Yes.
आपने कहा कि मेरे नाम से पिता से तुम जो कुछ भी मांगोगे वह तुम्हारे लिए करेगा। मेरे परमेश्वर आज की शाम में आपके नाम से हम इस विनती प्रार्थनाओं के लिए मांगते हैं पिता।
Yes.
पिता जो हमें Facebook page, इंस्टाग्राम में प्रभु निरंतर अपने प्रार्थना निवेदन भेजते हैं, WhatsApp में, टेलीग्राम में प्रभु उन भाई बहनों की भी सुधि लेकर उनके जीवन में भी आज की शाम में आप कार्य करें।
Yes.
धन्यवाद। आज रात में अपने लोगों को अच्छी नींद दे प्रभु पिता।
Hmm.
चिंता से, परेशानी से, दुख से, बीमारियों से, समस्या से, संकट से छुटकारा दे प्रभु जी। जो भी परिवार में कलेश, लड़ाई झगड़े हैं प्रभु, आपसी मन मिटाव है, तनाव है पिता परमेश्वर, प्रभु एडिक्शन है, नाना प्रकार के गलत काम है प्रभु, छुटकारा दीजिए।
Amen. Hmm. हाँ।
और प्रभु आप प्रभु एक अच्छा आकार प्रभु इन्हें दीजिए परमेश्वर।
Yes.
धन्यवाद करते प्रभु, आपके लोग बुरे कामों से, एडिक्शन से, गलत योजनाओं से छूटने पाए और प्रभु तेरे हाथों में हम उन्हें समर्पित करते हैं खुदा।
धन्यवाद। आज रात में अच्छी अच्छी नींद आप दें, बुरे सपनों से छुटकारा दें, नेगेटिव थॉट से छुटकारा दें और प्रभु अपने लोगों के आप बहुत निकट रहिए प्रभु।
Thank you, Jesus.
जो आपसे कहना चाहते हैं वो आज उन्होंने कहा है, आज आप उनके कहने के अनुसार उनके जीवन में कार्य करें।
Yes.
हम नहीं जानते इस समय कौन कैसे दुख में, कैसी परेशानी, कैसी बीमारी में है, परंतु आप जानते हैं वो उन्होंने अपनी बातों को आपसे स्पष्ट रूप से कहा है।
Mm.
आप उनके जीवन में कार्य करें। इस समय जितने लोग अस्वस्थ हैं, बीमार हैं, वो अपने दर्द की, बीमारी की जगह पर, चोट की जगह पर हाथ रखें।
Yes. Mm.
हालेलुया। धन्यवाद करते प्रभु यीशु मसीह पिता, हम आपके नाम से आपकी उपस्थिति में आते हैं और कहते हैं परमेश्वर कि तेरे लोग जो इस समय बीमार हैं उन्हें आपकी हुजूरी में रखते हैं और यीशु के नाम से उनके शरीर में जो रोग हैं, जो चोटें हैं, जो दर्द है, जो बीमारियां हैं, उन्हें जाने की आज्ञा देते हैं यीशु मसीह के नाम से।
Yes. Thank you, Jesus. Yes. Yes.
प्रभु अपने चंगाई भरे हाथ को इसी समय आप बढ़ाइए पिता और छू ले और चंगा करें।
Yes.
पीढ़ियों से चलने वाली बीमारी, काफी लंबे समय से चलने वाली बीमारी, हर एक रोग यीशु के पवित्र नाम से नष्ट हो जाए, सर से लेकर पैर तक प्रभु, अंदरूनी बाहरी हर एक अंग यीशु के नाम से चंगा हो जाए।
Amen. Yes. In Jesus' name.
Thank you Father Lord, आपने चंगा किया, आपने अपने लोगों को छुटकारा दिया।
Amen. Yes.
धन्यवाद देते हैं पिता, सारी बातों में हम आपको धन्यवाद देते हैं कि आपने हम सब की विनती प्रार्थना को सुना, हम सब की सुधि लिया प्रभु, हम सबसे प्रेम किया प्रभु। धन्यवाद देते हैं, सारी बातों में आदर, महिमा और जलाल आपको देते हैं। यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।
Amen. Amen.